कोविड संक्रमण के इस दौर में ऑक्सीजन की कमी से हर कोई परेशान है। आपदा में अवसर तलाशने वाले लोग अपने घर के खाली हिस्से में ऑक्सीजन देने वाले पेड़ पौधे लगा रहे हैं और अपने आसपास का वातावरण शुद्ध कर रहे हैं। डॉक्टर अजय मित्तल ने अपने गार्डन में कई ऐसे पौधे लगाए हुए हैं तो ऑक्सीजन लेवल को बढ़ाते हैं। कोरोना संकट के इस दौर में घर के गार्डन में थोड़ा वक्त बिताना सुकून का एहसास कराता है।
कोरोना महामारी ने जीवन शैली में बदलाव लाया है। पिछले एक साल से लगाकर अब तक, और अब जो दूसरी लहर है और भी घातक मानी जा रही है। खास करके जो है ऑक्सीजन की कमी से हर व्यक्ति परेशान है। कोई भी बीमार व्यक्ति है उसको ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। कोरोना के मरीजों की संख्या में बढ़ोतरी और ऑक्सीजन लेवल में कमी ने कई चिंताएं जो है पैदा की है, चुनौतियां पैदा की है। डॉक्टर अजय मित्तल साहब, किस तरह से देखते हैं कि गार्डनिंग जो है एक शौक तो होता ही है, लेकिन साथ में स्वस्थ रहने के तौर तरीकों में भी वो जो इजाफा करता है। आपके यहाँ पे जिस तरह के प्लांट्स लगे हैं जो कि ऑक्सीजन लेवल को बढ़ाते हैं, किस तरह से देखते हैं कि वे कौन-कौन से प्लांट्स हैं जिनके माध्यम से हम हमारे घर के आसपास में या घर के जो गार्डनिंग है, घर का जो एक छोटा सा जो खुला हिस्सा होता है, उनमें इन पौधों को लगा करके हम हमारे ऑक्सीजन लेवल को ज़्यादा ठीक कर सकते हैं।
सर देखिए, इस महामारी में जो ऑक्सीजन लेवल कम हो रहा है लोगों का और जो आर्टिफिशियल ऑक्सीजन के लिए लोग परेशान हो रहे हैं, तो मैं उनको एक ही सजेशन करना चाहूँगा कि आप घर पे पेड़ लगाएं। कि पेड़ वैसे कोई भी पेड़ लगाएंगे ऑक्सीजन हर पेड़ देता है सर, लेकिन मैं आपको नौ तरह के ऐसे प्लांट बताऊंगा जो ऑक्सीजन लेवल आपका बढ़ाते हैं, प्लस ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा छोड़ते हैं सर। जिसमें पहला फाइकस, फाइकस में से पहले पीपल आ गया सर, और फाइकस के फाइकस पांडा है, फाइकस बेंजीमन बेंजीना है, ये सब 90 टू 100 परसेंट ऑक्सीजन लेवल छोड़ते हैं सर और पूरी कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करते हैं। और दूसरा प्लांट है spider plant sir. Spider plant carbon dioxide को रिमूव करता है एयर में से और एयर को प्योरीफाई करता है सर। तीसरा प्लांट है एलोवेरा। एलोवेरा तो आप जानते हैं मेडिसिन प्लांट है और थोड़ा स्किन के लिए भी माना जाता है, लेकिन ये भी आपका एयर को बहुत प्योरीफाई करता है और ऑक्सीजन लेवल बहुत बढ़ाता है सर। और नेक्स्ट प्लांट सर, तीन प्लांट मैंने बताया। नेक्स्ट प्लांट आपका तुलसी, जिसको आप हर्ब ऑफ क्वीन मानते हैं, है ना। और ये तीन तरह की जो एयर में ऑक्सीजन होती है, तीन तरह के जो कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन मोनोऑक्साइड है और सल्फर ऑक्साइड है, इसको एब्जॉर्ब करती है। एक यही पौधा ऐसा है जो तीन तरह के विषैले तत्वों को एब्जॉर्ब करता है और ऑक्सीजन आपको लेवल बढ़ाता है। सर नेक्स्ट प्लांट अपना आता है areca palm. Areca palm oxygen तो छोड़ ही रहा है, दे रहा है आपको, प्लस सर एयर को प्योरीफाई कर रहा है। उसकी जो एक खासियत ये है कि जो ह्यूमन बॉडी में जो नर्वस सिस्टम है वो इसको इसको बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करता है सर। तो मैं तो आपको ये एडवाइस करना चाहूँगा कि इस महामारी में अपन लोग, सब लोग जो परेशान हो रहे हैं ऑक्सीजन के लिए, आप घर पे छोटे छोटे प्लांट लगाएं अपने, जगह नहीं है तो बहुत से ही प्लांट लगाएं, गार्डन में लगाएं, थोड़ा टाइम दें प्लांट को, तो सर ऑक्सीजन लेवल आपका, आपके पड़ोसी का, आपके परिवार का बहुत अच्छा रहेगा सर।
मित्तल जी, जो ये कोरोना का जो समय चल रहा है, पिछले एक साल से जीवन शैली बदली है, विचार भी बदले हैं, तनाव और अवसाद की स्थितियां भी पैदा हुई है। हर घर में कभी-कभी इस तरह की जो खबरें आती है कि या तो बीमार होता है या कोई जो मृत्यु तक पहुंच जाता है, तो इस तरह की खबरें भी जो है उस पूरे माहौल को, चाहे आप गली मोहल्ले की बात कर लो, घर परिवार की बात कर लो, तो चिंताएं पैदा करती है। किस तरह से देखते हैं गार्डनिंग से जो है व्यक्ति के जुड़ाव आज बहुत ज़्यादा ज़रूरत आन पड़ी है?
सर देखिए, घर में जब बच्चा होता है छोटा तो पूरा घर का माहौल चेंज कर देता है सर, वो खुशी का माहौल आता है। वैसे ही प्लांट है सर, आप छोटे प्लांट को घर में लगाएंगे, जैसे जैसे वो बड़ा होगा आपकी खुशियाँ दुगुनी तिगुनी चौगुनी बढ़ती रहेंगी सर ये। और जहाँ तक आपने मेरे से पूछा टेंशन सर, ये पेड़ों के बीच में रह के, प्रकृति के बीच में रह के आप टेंशन तो दूर कर ही रहे हैं सर। आप बच्चे से उसको पाल रहे हैं, उसकी एक ही चीज़ का ध्यान रख रहे हैं, खाने का, पीने का। जैसे कपड़े की बात करें तो उसके जो लीव्स हैं या उसकी जो जड़ें हैं, तने हैं, उसका आप ध्यान रख रहे हैं। तो सर ये सब बच्चों जैसी हो गया ना, यदि आप प्रकृति के बीच में रहेंगे तो नेचुरल टेंशन दूर होगी सर आपकी हंड्रेड परसेंट। और आपने ये पूछा वैसे रिटायरमेंट आदमी, नहीं सर, इसमें रिटायरमेंट नहीं, ऑक्सीजन को सबको ज़रूरत है, ऑक्सीजन की हर इंसान को ज़रूरत है और आज के लेवल में तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो मैं तो चाहूँगा चाहे युवा हो, चाहे आ, किसी भी एज ग्रुप का हो बंदा वो, लेकिन उसको नेचर के साथ जुड़ के और गार्डन लगाना चाहिए घर पे, छत के ऊपर, अपने कमरों के अंदर, कैसे भी वो नेचर से जुड़ के अपने ऑक्सीजन लेवल को और अपने मन को खुश रखना चाहिए सर।
जीवन शैली बदल रही है, व्यवस्था बदल देती है, परिस्थितियां भी आपको रहने के तौर तरीकों में बदलाव लाती है। पिछले एक साल से कोरोना के जो महामारी ने लोगों को सबसे ज़्यादा अगर प्रभावित किया तो उनकी कार्य व्यवहार और जीवन शैली को प्रभावित किया है। लिहाजा प्रकृति के साथ जुड़ने की जब हम वैचारिक रूप से अगर बात करते हैं तो व्यवहारिक रूप से भी अगर थोड़ा सा जुड़ जाए, घर में थोड़ा सा जो जगह खाली हो या कि छत पर आप जो गार्डन लगा करके अपने शौक को पूरा कर सकते हैं। शौक ही नहीं होता, यह आज की ज़रूरत बन गई है। क्यों कि पेड़ों के साथ में, पौधों के साथ में एक आत्मीय संबंध बन जाता है और वो जो आत्मीय संबंध होता है वह खुशियाँ बांटता है। लिहाजा आज इस बात की ज़रूरत आन पड़ी है कि छोटा सा ही गार्डन बनाइए, किचन गार्डन बनाइए, ताकि आप अपने के अनुकूल माहौल को डालते हुए तनाव रहित किस तरह से जिया जा सकता है, इन पौधों के साथ में कुछ वक्त गुजार करके देखिए, आनंद आएगा। कैमरा पर्सन नरेश पारिक के साथ रमेश पुरोहित, न्यूज़ इंडिया, जयपुर।